हेलो welcome साथियों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Devbhoomi education point में। यहाँ पर आप लोग को एक इन्फॉर्मेशन देनी है। अभी थोड़ी देर पहले ये इन्फॉर्मेशन आई है कि आपको पता है कि कुछ दिन पहले प्रवक्ता का परिणाम जारी हुआ था, जिसमें आपके रोल नंबर देखने को मिले थे। उसमें उसके बाद आपकी जो वेरिफिकेशन था, डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया गया था जितने बच्चों को, उसकी डेट अभी आ चुकी है। तो हम देख लेते हैं मोटी मोटी निगाह से कि आप लोगों का डेट किस सब्जेक्ट का किस दिन है, सात मार्च से शुरू होने वाले हैं और इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको ले जाने पड़ेंगे और क्या क्या चीज़ें जो है आपके लिए ज़रूरी है क्या क्या आपको पहले से तैयार करनी है, कुछ इन चीज़ों पर हम जो है बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, आ सात फरवरी से जो है, सॉरी सात मार्च से ये शुरू है। यहाँ पर जो मेन डॉक्यूमेंट मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले तो देखेंगे आप यहाँ पर जो आपके जितने भी शैक्षिक प्रमाण पत्र हैं, उसके बाद जो कैटेगरी से संबंधित सर्टिफिकेट्स हैं वो आपको तैयार करने हैं। ठीक है, हम देख लेते हैं पूरा इसमें। तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन पत्र में जो भी आपने दावे किए थे उसके अनुसार आपको जो है निर्धारित तिथि यानी कि जिस दिन भी आपको बुलाया गया है उस दिन आपको जो है एक आपका ऑनलाइन आवेदन जो किया था वो आवेदन पत्र का सेल्फ अटेस्टेड प्रिंट आउट आपको लेके जाना है और चेकलिस्ट आपको एक बनानी है। जितने भी आपकी शैक्षिक प्रमाण पत्र हैं, ठीक है, उसमें अधिमानी अर्हता और आरक्षण संबंधी जो भी आपके डॉक्यूमेंट है वो भी आपको लेके जाने हैं। ठीक है, इसमें क्या है कि आपको स्वहस्ताक्षरित छाया प्रतियों का मूल अभिलेखों से सत्यापन होगा। ठीक है, जो आपकी फोटोकॉपी है उसका जो मूल डॉक्यूमेंट है उनसे उनका सत्यापन किया जाएगा। तो आपको दो दो कॉपियां हर किसी की लेके जानी है। ये सारी चीज़ें आपको जो है पहले से भी पता ही होंगी। और आपको पता है दोस्तों यहाँ पर जो भी इस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मतलब सही पाए जाएंगे तो उसकी एक अलग से लिस्ट आएगी और उसके बाद ही कुल पदों, जितने कुल पद थे उसके सापेक्ष जो है अंतिम चयन परिणाम परिणाम फिर उसके बाद आएगा। तो पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जितने लोगों का नाम, जितने लोगों का अनुक्रमांक रिजल्ट में आया था, उसके बाद फाइनल मेरिट बनेगी, उसके लिए जो है इसमें दिया है। तो समझ लेते हैं सात तारीख को किस किस का है। ठीक है, तो सात तारीख को आप देखेंगे, आप यहाँ पर सात मार्च से शुरू है, तो फर्स्ट में इंग्लिश का है यहाँ पर को, तो इंग्लिश में जिन लोगों का है सात तारीख को दिया है यहाँ पर रोल नंबर उनका। उसके बाद आठ तारीख को है, आठ तारीख को इंग्लिश में जितने जैसे 142 बच्चे हैं तो वो एक ही दिन में होना यहाँ पर संभव नहीं, तो आठ तारीख को भी इनका होगा इंग्लिश के कुछ बच्चों का। ठीक है, कुछ का सात को हो जाएगा, कुछ का बाकी का आठ को होगा। और उसके साथ ही साथ आठ तारीख को गणित है, इतिहास, कला, मनोविज्ञान और कृषि। ठीक है, इतने सब्जेक्टों का जो है आठ मार्च को सत्यापन होना है। तो आप देख सकते हैं ये पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएगी। अंग्रेजी में इतने लोगों का, गणित में, और गणित का तो कम ही बच्चे हैं, छः सात बच्चे हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक ही दिन में हो जाएगा। उसके बाद हिस्ट्री है, हिस्ट्री के भी कम है तो हिस्ट्री में भी हो जाएगा। और उसके बाद बात करते हैं कला में, कला और मनोविज्ञान, कृषि, इन सभी का। और उसके बाद है नौ मार्च को, नौ मार्च को हिंदी है, क्योंकि हिंदी में बहुत बच्चे हैं तो ये शिफ्ट वाइज होगा, हिंदी में दस मार्च को भी है, ये पूरा यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद पंद्रह मार्च दिया है भौतिक शास्त्र के लिए, ठीक है, और समाज शास्त्र के लिए, तो दो सब्जेक्ट का पंद्रह तारीख को होने वाला है, पंद्रह मार्च को। उसके बाद देखेंगे आप यहाँ पर सोलह मार्च को केमिस्ट्री का है, ठीक है, दोनों मतलब उसमें सामान्य शाखा और महिला शाखा का। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर को 21 मार्च को जीव विज्ञान का है, दोनों शाखाओं का। और उसके बाद 22 मार्च को नागरिक शास्त्र का है। और उसके बाद 23 मार्च को है आपका अर्थशास्त्र, और 24 मार्च को होने वाला अर्थशास्त्र का बाकी के जितने बचे होंगे जो 23 को कंप्लीट नहीं हो पाएंगे। उसके बाद 28 मार्च है सीधे, तो उसमें संस्कृत और भूगोल का दिया है इन्होंने, हाँ ठीक है, ये सभी जो है 28 मार्च तक चलने वाले हैं वेरिफिकेशन। तो जिन लोगों का इसमें सिलेक्शन हुआ है, आप लोग जाएंगे वहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट अपने तैयार करके, ठीक है। अगर कहीं पर मान लीजिए फॉर्म भरने में या उसमें आपकी मिस्टेक होती है हुई है, तो आप उसके लिए एक एफिडेविट बना के ले जाएंगे कि इस तरीके से गलती हुई है, आप उसका जो रियल आपकी डेट ऑफ बर्थ हो या कुछ भी हो, तो वो रियल वाला आप अपना आपको डॉक्यूमेंट पर तो आपके है ही वो, तो उसके बाद आपको एफिडेविट बनाना है कि ये फॉर्म भरने में आवेदन करने में कुछ गलतियाँ हुई थी, कुछ इस तरीके से सारे काम पहले से करा के ले जाना। अगर नहीं भी कराया तो आपको टाइम दिया जाएगा वहाँ से, लेकिन तैयार आपको करने हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ दी है, कुछ नोट दिए हैं इन्होंने। नंबर एक दिया है, प्रत्येक दिवस को अभ्यर्थियों के अभिलेखों की जांच का कार्य परीक्षा भवन उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार में प्रातः दस बजे से प्रारंभ होगा और अभ्यर्थी प्रातः साढ़े नौ बजे तक परीक्षा भवन में उपस्थित हो जाएंगे। जिन अभ्यर्थियों के अनुक्रमांक एक से अधिक विषय या शाखा में सफल घोषित होने के कारण विभिन्न भिन्न तिथियों में उपरोक्त तालिका में उल्लिखित है, उन अभ्यर्थियों के सभी समस्त विषयों शाखाओं के अभिलेख प्रथम तिथि, जिस तिथि में, जैसे मान लीजिए कोई हिस्ट्री से भी है और पॉलिटिकल साइंस से भी है, तो पहला डेट जिसमें है आप उसी में करा लेंगे, यानी कि उस पर उपस्थित हो जाएंगे। और उसके बाद इन्होंने अगला चार नंबर में अगला पॉइंट कुछ दिया है, इसको देख लेते हैं। इस ज्ञापन के सापेक्ष साथ जो है वेबसाइट पर निम्नलिखित प्रपत्र भी उपलब्ध कराए जा रहे हैं, जिन्हें अभ्यर्थी डाउनलोड करके पूर्ण रूप से भरते हुए समस्त प्रमाण पत्रों अभिलेखों की स्वप्रमाणित प्रतिलिपियों के दो सेट के साथ नियत तिथि को आयोग के व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होकर प्रस्तुत करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन पत्र अनुक्रमांक सहित विस्तृत आवेदन पत्र और प्रमाणीकरण प्रमाणीकरण प्रपत्र और देशना पत्रक यानी कि इंडेक्स कार्ड, तो इतनी चीज़ें आपको डाउनलोड करनी है वहाँ से और उसको अच्छे तरीके से भर के चेकलिस्ट वगैरह जो भी है वो कर लेने। इसके बाद जो है ऐसे अभ्यर्थी जो एक से अधिक विषय या शाखा में सफल घोषित हुए उन्हें प्रत्येक विषय या शाखा हेतु उपरोक्त प्रमाण पत्रों के नीचे अभिलेख दो सेट तैयार करने हैं। ये मैंने आपको पहले ही कहा था, दो दो सेट इसके बना लेना। और अभ्यर्थी अभिलेखों की जांच हेतु नियत तिथि को निम्नलिखित मूल प्रमाण पत्र और उनकी छाया प्रति, मतलब जो सेल्फ अटेस्टेड होंगी, उसकी दो दो कॉपीज बनाकर ले जाएंगे।
ठीक है, इसमें देखिए क्या क्या ले जाना है आपको। हाई स्कूल का प्रमाण पत्र और अंक तालिका, इंटरमीडिएट का प्रमाण पत्र और अंक तालिका, स्नातक की उपाधि आपको ले जाना है, डिग्री आपको ले जानी है और अंक तालिका भी ले जानी है सभी वर्षों की या सभी सेमेस्टर्स की। उसके बाद आपको जो है एमए की उपाधि और डिग्री ले जानी है, अंक तालिका, ठीक है, सेम वैसी है अंक तालिका भी और सभी सेमेस्टर वर्षों की जो भी है। उसके बाद आपको एलटी डिप्लोमा या शिक्षा शास्त्र स्नातक यानी कि बी एड एड आपने जो भी किया है वो आपको उसकी, उसका जो है डिप्लोमा भी ले जाना है। और उसके बाद अधिमानी अर्हताओं संबंधी प्रमाण पत्र अगर है आपका अधिमानी अर्हताएँ, उसके बाद आरक्षण से संबंधित और स्थायी निवास संबंधी प्रमाण पत्र भी जो है तैयार करने पड़ेंगे। उसके बाद विज्ञापन के बिंदु संख्या दो में उल्लिखित नोट समूह ग के पदों पर भर्ती के लिए अन्य अनिवार्य अर्हता संबंधित ऑनलाइन आवेदन पत्र में जो भी आपने उस समय दावा किया होगा वो सभी आपके पास अभी होने चाहिए। ठीक है, अगर यदि अभ्यर्थी के नाम पिता के नाम में विभिन्न प्रमाण पत्रों में साम्य नहीं होता है, मतलब मैच नहीं होता है, तो उस संबंध में शपथ पत्र मूल रूप में आपके पास होना चाहिए। और पूर्व सैनिक आरक्षण का दावा किए जाने की स्थिति में पूर्व सैनिक अभ्यर्थी इस आशय का शपथ पत्र एफिडेविट यानी कि बनाएँगे, अन्य अभिलेखों के साथ जो है उनको संलग्न करना है। ये सारी चीज़ें मैंने बताई थी, कहीं पर मिसमैच है, कोई प्रॉब्लम है तो आप जो है वो सभी पहले से तैयार कर लेंगे एफिडेविट। ये स्पष्ट किया जाता है कि आ, अंक तालिकाओं को संबंधित परीक्षा के मूल प्रमाण पत्र या डिग्री के साथ पर मान्य नहीं समझते हैं और केवल अंक तालिकाओं के आधार पर आपको संबंधित परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं माना जाएगा। आपके पास डिग्री होना बहुत ज़रूरी है। जिन परीक्षाओं के परीक्षाफल हाल में प्रकाशित हुए हों और परीक्षा संस्था ने नियमित प्रमाण पत्र या उपाधि नहीं दिए हों, उनके लिए औपबंधिक प्रमाण पत्र यानी कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट मूल प्रमाण पत्र के साथ आपको दिखाना होगा, जो प्रस्तुत किए जाने की तिथि से छः माह पूर्व से अधिक का नहीं होना चाहिए। तो आपको जो है प्रोविजनल सर्टिफिकेट आपको ले जाना, अगर डिग्री नहीं मिली है, वो किस बेस पर नहीं मिली है, मतलब मिली ही नहीं है, जारी नहीं हुई है, आ, किसी को नहीं जारी की गई है, क्योंकि छः माह के भीतर जो है नहीं हो पाती है। तो अगर प्रोविजनल बनाना है और जो भी जिसकी छः माह से उसकी भी ज़्यादा डेट नहीं होनी चाहिए। उसका पासपोर्ट साइज़ के दो नवीनतम स्वप्रमाणित फोटोग्राफ आपको लेके जाने हैं अपनी। मुख्य परीक्षा के लिए जमा किए गए ऑनलाइन परीक्षा शुल्क की रसीद आपको लेके जानी है। ऐसे अभ्यर्थी जो एक से अधिक विषयों या शाखाओं में सफल घोषित हुए हैं, उनके द्वारा ऑनलाइन भरी गई जो प्राथमिकता होती है, ठीक है, जिसको आप प्रेफर करते हैं, प्रेफरेंस देते हैं, तो उस सूची की प्रति और बहुदिव्यांग श्रेणी से संबंधित अभ्यर्थियों द्वारा संबंधित विषय के बहुदिव्यांग की उपश्रेणी के ऑनलाइन अंकन में संबंधित प्रिंट आउट की प्रति भी आपको लेके जानी है। तो इतनी सारी चीज़ें मैंने जो मेन मेन चीज़ें थी वो आपको बता दिया है मैंने, ठीक है। तो आप परिसर में मोबाइल फ़ोन, कैमरा, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण वगैरह नहीं ले जा सकते हैं, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी।
और उसके बाद जो है आपके जो अभिलेख हैं तो जमा, उसको जमा अभ्यर्थी को वांछित अभिलेख आयोग में जमा करने के लिए अधिकतम सात दिन का समय प्रदान किया जाएगा। मान लीजिए कहीं मिसमैच है, आपको एफिडेविट बनाने को बोला जाएगा तो आपको सात दिन के अंदर वो चीज़ करनी पड़ेगी। अगर नहीं कर पाएंगे तो फिर आप बाहर हो जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी, मेन मेन चीज़ें मैंने आपको बता दिया है। और बाकी ये पीडीएफ में डाल दूंगा, इस पीडीएफ को बहुत अच्छी तरीके से आप लोग स्टडी कर लेना, ठीक है। तो बाकी जो चीज़ समझ ना आए तो फिर आप कमेंट कर सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं, टेलीग्राम पर हो या फिर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पता कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों, धन्यवाद।